Hi friends, welcome back to my channel आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ O2O Rose Gold Elixir Serum का review 24 karat यह जो है मैंने Aliexpress से purchase किया है जो price है वो 700 रूपीज है अभी तक वैसी Indian beauty brand ने ऐसी कोई भी serum अभी तक launch नहीं किया है वैसी यह आपको Amazon पर भी मिल जाएगा और Amazon पर इसका price 1100 रूपीज है आपको Amazon पर थोड़ा सा महेंगा मिलेगा क्योंकि Amazon जो है वो बहुत जल्दे shipping करता है और Aliexpress से आपको आपका product 2 months में deliver होता है तो यह difference है अगर आपको जल्दे चाहिए तो आप Amazon पर order कर सकते हैं पहले बात करते हैं इसकी packaging की तो आप देख सकते हैं इस तरीके की पैग में यह pack होकर आया था कुछ जादा packaging बहुत अच्छी नहीं है मतलब simple सी packaging है और इसमें broken होने की भी damage होने की भी chances पूरे पूरे रहते हैं तो packaging बहुत ही धीली ढाली सी है तो चली मैं review स्टार्ट करती हूँ तो यह जो है O2O का rose gold elixir 24 karat gold infused beauty oil है इसमें जो आपको quantity मिलती है वो 15 ml है तो side में यहाँ पर लिखा हुआ है इसकी MFG और expiry date तो यहाँ पर जो theme है बहुत dark है तो इसमें वैसे इसकी shelf life 3 years है यानि 3 years तक आप इससे store करकर रख सकते हैं यहाँ पर इसके बारे में information दी गई है क्या-क्या benefit है तो इसमें बताय हुए है कि जो आपके fine lines होती है hyper pigmentation है, marks stretch है उन सब को भी धीरे-धीरे कम करने लगता है आप इसे अपनी make-up से पहले as a primer भी use कर सकते हैं serum की तरह और अपनी lips पर moisture के लिए भी आप इसे use कर सकते हैं अपने face पर भी lips पर भी moisture के तरह भी use कर सकते हैं next यहाँ पर आपको barcode भी दे रखा है निचे लिखा हुआ है cruelty free है और open करने के बाए 24 मन तक आप इसे use कर सकते हैं recycle bean है and made in China है कि यह चाइना में बना हुआ है तो यहाँ पर इसके ingredient दे हुए है इसमें hydrogenate sweet almond oil फिर है seed oil 24 के gold essence and यह जो है no animal testing है यानि cruelty free है plant based ingredient है इसमें कोई भी paraben product यूज नहीं किया है तो इसके सबसे खास बात है है कि cruelty free और paraben free है इसे open करते हैं उपर इसका O2O का sign बना हुआ है यह एक जो है मतलब box है container में चलिए इसे open करते हैं तो अब देख सकते हैं इस तरीके से अंदर से इसके packaging काफी अच्छी है तो इस तरीके से यह packed होके मुझे मिला है इस तरीके से यह एक अंदर bottle है और नाव मैं आपको निकाल के दिखाते हूँ कि इसकी bottle जो है वो बहुत जादा pretty है देखने में बहुत जादा मतलब attractive है देखने में और आगे भी इसकी information दी हुई है कि यह rose gold elixir है और सेम बैक पर भी आपको information दी हुई है कि यह cruelty free है और 24 मन तक आप इसे open करने के बाद यूज कर सेते हैं तो बात करते हैं इसकी packaging की तो यह एक जो है glass bottle है और प्लास्टिक का pump है जिससे कि अकसर आपने दवाई की bottles देखेंगी यह कुछ उस type की इसकी shape है तो bottle काफी attractive है and then मैं आपको दिखाते हूँ कि side में भी जब आप open करते हैं तो side में भी यह rubber है जिससे कि जो आपका product है वो बिल्कुल भी leak नहीं होगा अब जब pump को दबाएंगे तो उपर जो है serum इस pump में आजाता है and then आप देख सकते हैं कि कितना beautiful है मतलब यह थोड़ी से इसकी जो shine है वो आपको वीडियो में कम दिख रही होगी लेकिन यह बहुत ज़ादा pretty है and आप देख सकते हैं इसकी जो shape है pump की awesome है मतलब एक एक जो drop है वो easily अलग-अलग से refine हो रही है आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा pretty है मतलब अभी तक मैंने ऐसा serum नहीं देखा था सच में इस प्राइस में यह serum मतलब great है वोट ही light weight है greasy बिल्कुल भी निग अपने makeup से पहले as a primer की तरह भी use कर सकते हैं and second आप अपने brushes पे यह अपने जो sponges होती है उन पर भी इसे use कर सकते हैं इस आपकी foundation जो आप base use करते हैं वो easily spread हो जाएगा अपने makeup में use कर सकते हैं जिसे foundation ठीक होती है उसमें भी and then आप इस अपने lips पर भी use कर सकते हैं and आप इसे as a के अलावा आप इसे अपनी skin पर भी use कर सकते हैं अगर आप दिन में two times use करते हैं तो hyper pigmentation, fine lines and जो भी दिक्कत होती है वो भी दूर हो जाती है serum में आपको recommendant करूंगी कि आप इसे ज़रूर एक बार try करें and आप भी इसके fan हो जाएंगे तो अगर आपको मेरे ये review अच्छे लगा हो तो like, subscribe और share करना बिल्कुल भी न भूले thank you